जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस एमटीएस की नई भर्ती के बारे में। आप सभी को बता दें, दिल्ली पुलिस के तरफ से एमटीएस के अंतर्गत जो है ट्रेड्समैन का आपका वैकेंसी होने वाला है, जिसके अंतर्गत आपको काफ़ी सारे पोस्ट देखने को मिलेंगे। और इस भर्ती का फॉर्म जो है 10 अक्टूबर से आपका शुरू हो रहा है, क्योंकि एसएससी के जो ऑफिशियली कैलेंडर है उस कैलेंडर में इसका जो है एडवर्टाइजमेंट का डेट और फॉर्म अप्लाई का डेट दिया गया है। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं दिल्ली पुलिस के अंतर्गत एमटीएस पोस्ट पर जाने के लिए, जिसमें काफ़ी सारे ट्रेड्समैन के पोस्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, तो इस भर्ती के बारे में आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल्स आपको बताएंगे। इसके एज लिमिट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और इसके अलावा दोस्तों इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है, कंप्लीट डिटेल्स आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस रिलेटेड सभी अपडेट इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं वैकेंसी के बारे में कि आपका जो है भर्ती कब आने वाला है। तो देखिए दोस्तों, ये आप सभी देख सकते हैं एसएससी का ऑफिशियली कैलेंडर है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें जो आपको वैकेंसी का डिटेल्स है, जैसे कि यहाँ पर देखेंगे चौदह नंबर के अंतर्गत multitasking staff civilian in Delhi police examination 2023। तो इसके अंतर्गत आप सभी देखेंगे जो फॉर्म अप्लाई का डेट है 10 अक्टूबर 2023 दिया गया है, यानी कि 10 अक्टूबर से आप सभी फॉर्म इसका अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट डेट इसका 31 अक्टूबर 2023 है और एग्जाम आपका दिसंबर से जनवरी तक जो है कंडक्ट होने वाला है। तो इसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है। एग्जाम का शेड्यूल भी आप सभी को बताएंगे कि कब कब आपका एग्जाम है, क्योंकि एग्जाम का शेड्यूल भी इसका आ चुका है। तो इसका फॉर्म आपका 10 अक्टूबर से शुरू होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें कि इसमें कितने पोस्ट आपका रहने वाले हैं, और जो है आप सभी देखेंगे इसमें पोस्ट की बात करें तो पोस्ट जो आपका टोटल रहने वाला है वह है आठ सौ अट्ठासी। आप सभी को बता दें दिल्ली पुलिस एमटीएस के अंतर्गत आठ सौ अट्ठासी आपका टोटल वैकेंसी रहेगा, जिसमें अनरिजर्व के लिए 407, ईडब्ल्यूएस के लिए अट्ठासी, ओबीसी के लिए दो सौ चौहत्तर, एससी के लिए अंठावन और एसटी के लिए जो है आपका इकसठ रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इस भर्ती की जो है कंप्लीट डिटेल्स के बारे में, जो कि इसके पहले 2017 में इसका भर्ती आया था और उसी के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो है इसकी कंप्लीट डिटेल्स आप सभी को बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें, अगर आप सभी एसएससी कांस्टेबल जीडी की जो अपकमिंग आपका भर्ती है एसएससी कांस्टेबल जीडी का, इसका अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक रहने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। यह कंप्लीट गाइड है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे जो एसएससी कांस्टेबल जीडी के एग्जाम में पूछे जाते हैं, और जितने भी सब्जेक्ट है सभी से रिलेटेड जो है काफ़ी सारे प्रश्न, उसका सॉल्यूशन एंड आंसर सभी कुछ एक ही बुक में देखने को मिलेगा। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो कंप्लीट गाइड और प्रैक्टिस सेट दोनों बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं। इसके परचेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं।
अब दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल्स की बात करें तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा नोटिफिकेशन। और ये नोटिफिकेशन आप सभी को बता दें, प्रीवियस जो भर्ती था 2017 में जो आपका एमटीएस का वैकेंसी आया था उसका नोटिफिकेशन है। और इसी के अकॉर्डिंग आप सभी देख लीजिए क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है। तो सबसे पहले वैकेंसी की बात करें तो वैकेंसी जो आपका रहेगा वह एमटीएस के अंतर्गत जो है ट्रेड्समैन का भर्ती रहता है, जिसमें आपका कुक जो है ट्रेड देखने को मिलेगा, वाटर कैरियर, सफाई कर्मचारी, इसके अलावा कोबलर हो गया, वाशरमैन हो गया, टेलर हो गया, डॉक्टरी हो गया, माली हो गया, बार्बर हो गया, कारपेंटर हो गया। तो ये सभी पोस्ट जो है आपको देखने को मिलेंगे और आप अपने अकॉर्डिंग जो है जिस भी पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो देखिए दोस्तों एज लिमिट आपका मिनिमम अठारह और मैक्सिमम जो है सत्ताईस बरस रहेंगे। और इसके अलावा ओबीसी को तीन बरस और एससी एसटी को जो है पाँच बरस का छूट आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये तो रहा आपका एज लिमिट। इसके बाद दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे जो आपका ये भर्ती है इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लीजिए। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सिंपली टेंथ पास होना चाहिए। अगर आप सभी टेंथ पास नहीं है, आईटीआई किए हैं तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें जो है सिंपली टेंथ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, केवल टेंथ पास आपका होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इसमें रिटन टेस्ट के बारे में, यानी कि जो आपका इसमें एग्जाम होने वाला है। तो देखिए दोस्तों 2017 में तो एग्जाम आपका O M R based conduct कराया गया था, लेकिन इस बार जो है आपका C B T exam conduct हो सकता है, क्योंकि सी बी टी एग्जाम होने की ज़्यादा संभावना है। तो देखिए दोस्तों इसमें सिलेबस की बात करें तो 100 प्रश्न रहेंगे 100 मार्क्स का, और 90 मिनट जो है आपको समय इसमें दिए जाएंगे। और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 25 प्रश्न 25 नंबर का, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25 प्रश्न 25 नंबर का, और जनरल अवेयरनेस या करेंट अफेयर से 50 प्रश्न आपका 50 नंबर का रहेगा। तो ये आपका रिटन एग्जाम का सिलेबस है और इसी के आधार पर जो है आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाता है। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों आप सभी का इसमें ट्रेड टेस्ट भी होगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि मैंने बताया है इसमें काफ़ी सारे पोस्ट रहेगा, कुक रहेगा, वाशरमैन, कोबलर और काफ़ी सारे पोस्ट रहेंगे। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उसका ट्रेड टेस्ट आपका होगा और ट्रेड टेस्ट आपका 20 नंबर का होने वाला है, जिसमें से 10 मार्क्स जो है आपको मिनिमम लाना होगा, क्योंकि ये क्वालिफाइंग नेचर है, यानी कि केवल इसमें पास आपको करना है। तो 20 में से 10 जो है मिनिमम आपको नंबर लाना होगा, तभी जाकर आप क्वालिफाई करेंगे। तो इसमें ट्रेड टेस्ट भी आपका होने वाला है। तो ये आपका ट्रेड टेस्ट में जो है अलग-अलग ट्रेड के अंतर्गत कौन-कौन से एक्टिविटीज आपसे कराए जाएंगे और उसके लिए कितने मार्क्स है उसका डिटेल्स आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे कुक ट्रेड है तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से एक्टिविटीज़ के अंतर्गत कितना मार्क्स है उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे जो मोड ऑफ सिलेक्शन है, इसमें आप सभी को पता है कि सीधा आपका जो रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा और देन उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। तो इसमें ट्रेड टेस्ट क्वालिफाइंग नेचर है, तो इसमें केवल पास करना है, मेन आपका रिटन एग्जाम के आधार पर मार्क्स बनने वाला है। तो दोस्तों ये इस भर्ती का डिटेल्स है। और पीटी पीएसटी की बात करें तो इसमें ये सभी नहीं होता है, क्योंकि प्रीवियस नोटिफिकेशन में इसके बारे में कोई भी डिटेल्स नहीं दिया गया है। तो ये आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं फिजिकल टेस्ट के बारे में कोई भी इस नोटिफिकेशन में जानकारी नहीं है। तो अभी केवल रिटन एग्जाम और ट्रेड टेस्ट के बारे में इसमें सिलेक्शन में बताया गया है और हो सकता है कि इस बार कुछ बदलाव आपको देखने को मिले, लेकिन फिलहाल प्रीवियस भर्ती के अकॉर्डिंग यही आपका डिटेल्स है। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।